अभी हम करने वाले हैं notice under section 80 of CPC. तो इसका हमें छोटी सी चीज़ हमें पता होना चाहिए। पहले हम लिखते हैं advocate, कि जो advocate भेज रहा है ना उसका नाम आएगा यहाँ पे, और यहाँ पे advocate का नाम आ गया, वो, वो जो चैम्बर जहाँ पे बैठता है वो कहाँ पे, जैसे कि दिल्ली हाई कोर्ट, फिर दिल्ली, ऐसे। यहाँ पे रिलीफ, आप मांग क्या रहे हो रिलीफ, कि ये जो केस है इसके बदले में आप क्या मांग रहे हो, तो आप नोटिस उनके नज़रों में ला रहे हो और आप चाहते क्या, वो रिलीफ में आ जाएगा। फिर डेट कब आपने भेजा, और यहाँ पे टू के बाद आएगा किसको भेजा है ये, और उसके बाद आ जाएगा यहाँ पे हेडिंग आ जाती है कि legal notice under section thirty, under section eighty CPC आपने भेजा है। फिर सर आप अपने, मैं क्लाइंट के बिहाफ पे भेज रहा हूँ advocate ये, और मेरे क्लाइंट का क्या क्या इशू है वो सर आप एड्रेस लिख दो, एड्रेस कर दोगे। आप पैराग्राफ में लिख सकते हो जितने चाहे, जिसके अंदर आपकी मतलब आपको अपनी पूरी बात रख देनी है अपोजिट वाले advocate के सामने कि ये सारे इश्यूज हैं। और लास्ट में आपको एक करना है, यहाँ पे, यहाँ पे आप लिखना योर कलीग advocate, advocate का नाम और सिग्नेचर। मतलब सारे के सारे फॉर्मेट ना बेसिकली यही प्रिंसिपल फॉलो करते हैं, फॉर्मेट फॉलो करते हैं। सेंडर advocate एड्रेस टू किसको भेजा जा रहा है, रिसीवर को, रिसीवर का एड्रेस आ जाएगा इस advocate का। और फिर सब्जेक्ट मैटर क्या है, किस चीज़ के लिए, जैसे हमने इसमें देखा था रिलीफ क्या है वो आ जाएगा। फिर रिस्पेक्टेड सर या जो भी आपने डियर कलीग वो रिस्पेक्टेड advocate ऐसे भी लिख सकते हो। फिर सब्जेक्ट मैटर जो आपका इशू है वो, उसके बाद योर योर सिंसियर या advocate, ये योर सिंसियर थोड़ा बच्चों सा लग रहा है, आप इसमें वो लिखना योर advocate नहीं, योर कलीग advocate, आगे advocate का नाम, साइन, सिग्नेचर, बस। ये पसंद आया होगा। जय हिंद, जय भारत।